Hello Friends, Mathemaster के दर देक वाच्न में पर सॉल्व कान दी ए साथ या जा साइवन थ वीडियो है स्टार्ट कार देयां सी 61 समतो जिस दी स्टेटमेंट है A and B are positive integers such that HCF of A and B is equal to 1 then fine root of a hcf of a plus B and a man said ठीक है देख वेच्छ से समनों से कोई concept नि लामागे स्ट एक्जम्पल दी अल्पना ला करांगे ईद एफ एफ और प्लस भी एंड एमंस भी एवन दूमेरा थी प्लस तू फाइब एफ ट्री मेंस तू बन एक्षिए इफ दिख्धा में फाइब ता कॉमन फेक्टर की आगे ते पन एफ किया गया थे फट्ट एफ एफट्सन एंट वोगी तेक डी थे एफशन क्या होए भी क्रिपाइब दोने की लायने में पॉस्ट में टीजर ठीक है ता मैं इनन अगर सम करके देखा फाइब प्लस त्री बनगे एट फाइब मैंस थ्री प्लस थी एट बनगे फाइब ने फाइब रिकर नम गे टू अगर मैंने एच्छ निकाला था नू पता एट थी तू थी तो क्योंके आंसर एक्षिए वन भी आ सकता टू भी आ सकता तो अप्षिन की हुए कि सादी सी तो इस तरह सी नमबर थेोरी ते ज्यादा था था सम आप्षिन लाइग की कर लेने है और एग्जम्पल लाइओ कोई भी विवी देना वाल सॉल्व विच्छ से फाइब कारना प्रोफ इंटीजर के लेस देन एन पॉर विच्छ दा जी सीडी ओफ एन एड के इस एकल टू वन मतलब एन तो छोटे ओ सारे किने नमबर बान देने जनना दा एन अनल जी सीडी की है वन जिमें कैसी कर लेने है फिर ज्यादा बता लागे जीगा जिए जिमें फाई आउफ फाइविसे पाइव जी सीडी सार देकोले वन होंदास है घैसे छुसे स्थे श्यादा नमबर देख्ड़ के टू आउब्यवरव अचुने काई le feel एन ना एंड टू टो में देन ए प्रफीता रिख्ष न एक ने को प्रषदी की हौनदा आउन मतलब हैसी एपध्यवर पैर से निकाल देया अगर कोई ज्यादा बड़ा नंबर होवे का ता उद्धा सी इस तरह निनना निकाल सकते तो दे लिए एक फॉर्मुला होंदा साटे को ले अगर किस कोई एन है उस दी प्राइम फेक्टरेशन है पी वन रेस टूपर आलफा वन पी टू अलफा टू अप टू अपलो होर भी कार ले निया थोड़ा पताला किजेगा जिमेक ए फाई ओफंडड़ फाइन ओड़ कारना सी ठीक है ता हंड़र दी पहला फेक्टरेशन कार लो ता यह उन दिया टू रेस टू पावर टू इन्टू फाइव रेस टू पावर टू इस दी की होएगी बाई टू यह बन जिगा साटे कोले फोर बाई फाई पाई ता यह टेन बन गया इधनल कैंसलो जिगा एधनल जिगा 40 मतलब फाई ओफंड़ करना आ गया 40 मतलब हंड़र तो छोटे 40 नमबर जने जननल हंड़र दा जी सिदी किया वन ता फाई एन दा बड़र सान तरीक का ह अगर आज यह था इक नमबर दा गोचने जिगा जिक्स्ति थार्ड साम साटे कोले है दा टार्म एन डीपनेंट आफ एकस इन दी एक्समेंशन औफ रफ और तन इस इसपेंशन दिवीच जो एन डीपनेंट अ उफ एकसे तर्म होई जो फाई रिक्सिदी आघनी आ करनी है अगर मैं इसनो देसनों को एक सब्सक्राइब अगर मैं इसनों नू कॉंपेर कर आधे पावर कर निये वन तरह देदा मतलब पी दीवल लुकी ओगी मेर कुली वन एक यूदि वैलु की वह एक वैल्ड यो गया पावर तैन इक है एथे मैं भाट बाकर दाना एम जिगा मिर अगर इस ए अपने को ट्रेक्ट फॉर्मुला नहीं जा थेगा ता आप बेस्क फॉर्मुल इनल भी कर लेने को कि अनुपाता जैनल टर्म लिखना था की फॉर्म लेंदा टी आर प्लस वन इस इकल टू एंड सी आर ए रेस्टो पावर एंड मैंस आर क्यों रेस्टो पावर आ युब अधे मैरिक फॉर्म ईंदे 10lav मेरिको लिखनी इस टार माई की आख स्टक यह जबा अगा थानि अःग स्टी आर यह यू सवाल ने यह को बद मतने शाना नू पावर एंड साहिं और मेर की आख वा ऑल नुछ चला टार्पंध फॉर्मौ अगर मैंनु उपर लेके जामा ठीक है तो बन जेगा X raise to power 10-2R थीक है means R हो जेगा मैंस R minus 2R बन जेगा minus 1 raise to power R अगर यह टर्मने independent of X होना ठीक है तो मतलब X the power की होनी चाहिए ज़ीरो तो X the power 0 की होनी यह 1 मतलब ए चीज की होनी चाहिए जीरो तो यहनु मैं 0 जेखको रखना आगा तो यह बन जीगा मिरको ले 10-2R equal to 0 तो आड़ दी वेल्लू किया गी 5 तो आड़ दी वेल्लू 5 वागर में इत्पट करां तो करी टर्म बनेगी है 5 प्लस 1 मतलब 6 टर्म जो होएगी अंडिपेनेंट ओफ एक्सी एंपसर किसे भी इनलसी स्नु करते है इस्तों बाद 64 सम है इस दे विच्छ ए टे भी एवी वाइनोमेन अनलेट्ट है इदे विच कॉफीच एंट जो एड नोट करदा ओ किस चीज नोट करदा कॉफीच एंट इस ही बाद मतलब एक्जांपल्स लेके कर लेने हैं अगर मैं देखो एन नोगोश भी रख देयां अगर आर नोम मैं एन नोमें 3 रख देयां यह बन जगा 1 प्लस x रेस टूपवर 3 इदी एक्स्वेंशन कोरना है बन जगा 1 प्लस 3x प्लस 3x स्क्यार प्लस x3 ठीक है तो मे यह बन गया कोफिषेंट आफ एक्स रस्टू पाबर बन तो मेंताक फििदी किया है। माओ इपसक्यार कोफिशेंट कियी है। अतो стать कहां है इदे विच ए टे बीगी ने होना अगर है इत्ते में ए टे बी तरह रखके देखा था था थी प्लस थी इस तरह कर सकते हैं जो 65th सम है यह है इदे विच है एन इस पॉस्टर में टीजर देन दा नमबर ऑफ टार्म इंद एक्सपेंशन किसे भी बाइनोमेल दिया नमबर ऑफ टार्म्स करनीया हों दियाने जन्नी पावर हों दिया उस ते ज्यादा हों दिया ठीक है ता अगर नहीं भी पता था इसनों असी इस तरह कार सकते हैं अगर एंदी वैलू नों में बान रख देयां ता मेरे कुले बन गया एक्स प्लस ए देगी वह मेरा आंसर रहेगी अगर अन्दी वैलू में इत्थे बान रखा है तो इस तरह से कोई भी एंदी वैलू नों रख के पॉस्टर में डीजर उस तरह कर सकते अगर एंदी वैलू टू रखांगे ता भी आंसर से यहां तो बाद जो 66 सम है उस दे वीच इंटरसेप of the plane intercept final डाने coordinate access मतलब x-axis नो कित्ते काट कर दा है plane y-axis काट करदा त्यक्चाण सुके कट कर दा एक तएक तहागा देखो तरीक कहे है अभी आगर 7 तो से नोगैं आठेग्स जी आगे एक्सट्याय रखाणई और, न बता x-axis तो देखो एक्स uh . अगले अपने कोले इंट्रसेप्ट फॉर्म की हुंदे किसी भी प्लेन दी एक्स वाइए प्लस बाई वाइए बी प्लस गेड़ी दी एकल तुल टुल को यह भी प्लस जेत्ली एकल्युस्ति वेला मतलब मैं नियुक्त भाइए रवन जायें लुट राजा जा चाहिए एवन दो ड़ेंगे प्लाज के भाइए वाइए ट्वाइए राव प्रद वाई ट्वाई तो फन एक एंट रोजेगा एक्स बाइट वाई श्क्स एव अवन जीगा यवाई पोर प्लस जट वाई ती इस एकल तो वन एंट्रसेप्ट फॉर्म चाहपने को लेते प्लास हुन देया है तो हीनो में लेक्सारा एक्स बाई श्क्स प्लस वाई ट्रीज इकल टू बन आए बीची जो हुन दिया हुए अपने को ले इंटरसेप्ट सून देने रहे थे इंटरसेप्ट किया गपने ग्स्क्स मैन्स पोर एट ट्री जो कि साड़ दा बीज तो ने तरीक के ने किसे तरीक कनल भी मर्ची कार सकते ए मैंतर सब्सक्त वर्थ तो डैसिते पॉइंट्फाइन रॉड कारूनु किया वाय एकस एकस भी जिरो प्रॉड्प जी जीड फिरो हुने त्योफ्सान देखलंगे अपर जीथे वीच सुख और्यनेट गुलीए तो यह ज़ो हुने अज और दू एन्फ देवाड बाद खोर्णीरों एक देखन धूभ आपने को ले बाई एक सिसे ते किया ता बाई एक सिसे ते जो बाई पोई टा बाई गॉाडिनेट आ वो ता नौन जिरू हो सागदा न जरूरी ता निजीरू हो गाता अंगर क्या अपना केड़ा बैस टन्स रफी इस तो बाई 68 सम है एक डिर्एक्षिन को साइन जना लेट डाहे है तासा नूँ पता होने जाएं देह पहले ड्रक्षन जो साइन होन देने उसाटे को ले होन देने ल, M, N ल की हुंदा साथ कोले कॉस अलफा पीटा एड़ कोस गम में अलफा पीटा गमा की पिटा की ऊंदे ने जो एक्सेच्जनल कोडिनेट एक्सेच्जनल साथे एंगल बन्ते ने थे यह इनने की किया दा त्टीरक्षेन को साइज आफ लाइन equally inclined to the coordinate x section, जीने के equally inclined ने coordinate x sectional, मतलब αलफा इकल तोankaटु गमा हो गया था dating 10 by sectional by sectional ज्यदे sectional जो利णी से बनने ऑलपा बोड़ा जये गंबोड़ा, पीक्तिन को साइन के वोक्या तो को सालफा को सालफा को सालफ़ा तो के तिन ने के यहिना आल फ़ी टागमा इक पोले सानु डिरेक्षिन की सानी वह सउसाइन को स travail बेंग पता है अलपस मत्पार्पस मपनाद कर फ्लास गता के स्कतित स्ट्र。 को स क्यारा अलफ यहीं विद्ध एंद धी व्लू में रिकस्क श्क कर अलफा जिए जिने इन डी वेलू में यह लिए टाइम्स को स्क्यार अलफा वंड़े गाँ इकल टू बन ने को स्क्यार आलफा इस एकल टू आलफा फास इस इकल नूब भै घुन एक अार अगाना कोड़े विच आगे एक लाइन है जो एक लाइन है जो एंगल्च बना रिए अलफा बीटा गाम्म विद ग्वाडीने एक सेक्षिण नाल अलफा बना रिये य एक्सेक्सिनल बिट्टा एंड जेट एक्सेक्सिनल की बना रही है गम्मा तब पाणू बता है अगर कॉस अलफा कॉस बिट्टा कॉस गम्मा एधी है डिरेक्शन को साइन्स होनगी तो इन्हों ची लिख दें हुने है cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is equal to 1 तो के साथ यकोले formula होंदा L square plus M square plus N square equal to 1 तो होना सी value find out कर निया है इदी इदी अपा value find out करांगे इदी help नो ठीक है तो सबतो पहला मैं दिख लेना cos 2 alpha plus cos 2 beta plus cos 2 gamma तो साथ यकोले formula जो cos 2 alpha दा होंदा 2x दा होंदा होंदा साथ कोले 2 cos square x minus 1 तो इथ में इदी value रख देयांगा इवांज़का 2 cos square alpha minus 1 similar cos 2 beta value वांज़की 2 cos square beta minus 1 similar cos 2 alpha दी वांज़की 2 gamma दी वांज़की 2 cos square gamma minus 1 तो इनना तन्ने टर्मस दे विच्चों में 2 common काल लांगे वांज़का cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma ठीक है तो मैंट्स 1 मैंट्स 1 मैंट्स 1 एवांज़का मैंट्स दे थ्री ता सानू पता है इस दी जो वैलू हुंदी है साथ दिकोले वांदे एकल होंदी है एधी वैलू 1 रख देयांगा टू मैंट्स 3 एवन जिगा साथ देकोले मैंट्स दा वन जो के साथ दा सी इस समदे विच देको सानू की दता हुआ साइने प्लास कॉस दी वैलू दोत्ती हुए वन असी फाइंड़ कारने है साइन 2 एधी देको इसनो मैं के में करांगा देखो अगर मैं यह दे विच दी वैलू कुछ रखना जीडि यहनू सैटिसपाई करें देखो अगर मैं यह दी वैलू नू जीरू रख देयां तो यह बन गया मेरे कोले साइन 0 तहाइन 0 क्ये हुंदा मेरे कोले 0 तो अनसर किया उले सी आ गया कारों देख अगर वैसे करना ता है के ईक श्यरिंग करता है बो साइड एवान जेगा sin a plus cos a 10 स्क्यार एकल टू 1 बंदस करता बान यह थे डेंटिटी लाहूं आता एवान जेगा sin स्क्यार एप्लास क्यार एप्लास 2 sin a cos a इकल टू 1 ता sin square a cos square इसानु बता बान देखकर होंदा एक आधा फार्मुला होंदा 2 sin a cos a sin 2a इकल टू 1 ता 1 नार बन कैंसल हो जेगा sin 2a की देखकर आगे 0 दे sin 2a 0 गित्थे होंदा है जदो sin की होबे 0 ता इन्हों मैं 2a की लिख साथ है 0 देखकर ता एए मेरे कोल किया गया 0 ता इस तरह भी लिख सकते हैं स्वरी इदना दा कारन दी लोड ही निया है एको ड्रेक्ट अपा sin 2a दी वेली होए नोट करना आगे साथे कोले 0 ता अजली अगरे वीडियो देखने लिए अड़े चैनल नूँ सब्सक्राइब कर लो थैंक्यू